यासे हूँ मैं रिवर्ट होके साथ साल हो गिया है मैंने कुरान पड़ा है तो उसके अंदर एक सूरे अल-अजाब में शायद मुझे याद नहीं है लेकिन उसमें लिखावा है जो भी रिष्टेदार में शादी करते हैं वो सिफ और सिफ हुजूर के लिए है मौमिन के नहीं है लेकिन इंडिया में पाकिस्तान में सभी जगा पे रिलेटिव में शादी होती है तो ये जायद है या नहीं है सिस्थाह आदेच करते हैं है यो में बस्टाहा है एक विखेश है कि विव Si तक रुर्ट मुझेम आदुकारар कर दोट काम सन्ट इम्हान क्वड़ा की अधुर, आझे मेट रुस्ट आखचार कर तक टॉफ्दी नहीं मेट आखचार को अध्याद करण। पर से फर्स्साइन है जोड़ाई। तो कुरान confiance कि और एम्रॉट जड़ा ही। जमने माभे आम्रेशार टार टारेश अरेशा जड़ारे जाए।, जड़ा लेटले द्ल Signal ऑब हिस सबस्षराइ जड़ार मेरे आम्रेशountain से महाजार लुए। There are few restrictions. The other relatives you can marry. This is given in the Quran in Surah Nisa 4 verse 24. For the Prophet, there is another exception that from this time now onwards, you cannot exchange any woman from the woman that you have because the Prophet had more than four wives. When the revelation came, that maximum you can give four wives. For the Prophet, there was an exception. He could keep more than that. But that doesn't mean the Quran gives permission for the Muslims in general to marry the relatives except those which are mentioned in Surah Nisa chapter 4 verse number 23 and 24 that is brother and sister, mother and son, daughter and father, paternal uncle, maternal uncle. First cousin per se you can marry. Hope the answer is a question. No, I mean, Surah Al-Azab, perhaps Yassin'sa the first verse and the verse of 49-50 came in that verse. में पूरा लिखावा है कि आप मामा की लड़की, फूपू की लड़की, ये सब कुछ सिफ और सिफ हुजूर के लिए जायज है, उम्मत के लिए नहीं. ये ऐसा नहीं लिखावा है. नहीं मैंने पढ़ा है. महें आपको बोलता, आपको गलत पर उसमें ये लिखा हुआ है. सूरह आजाब चप्टर 33, वर्स नमबर 49-52. ये खुराने. उनके लिए एक्सेप्शन फॉर अप्रॉफिट, देरा एक्सेप्शन देरा एक्सेप्शन देरा एक्सेप्शन देरा एक्सेप्शन फोर वर्स नमबर 49-53. मैंने बराबर सूरह भाई मुझे पता है, भाई हाट पता है मुझे. आप बोल रिष्ट दबल पढ़ रहा हूं मैं. मैंने दो बार पढ़ा है और आंटी से भी पढ़ाया है, वही है. चाहे. मतलब वहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है, आप फूपू की लड़की, खाला की लड़की. अरे आम और आम मुसल्मान भी फूपू की लड़की, पौपा की लड़की से कर सकती है, मैं रेफरेंस दे रहा हूं आपको. लेकिन खुरान में लिखा हुआ है कि कुरान में पढ़िये. मैं कुरान पढ़के ही पूछी उनसे. कुरान के अंदर वो बिल्कुल जो लिखा हुआ, पूपी के लड़की से शाइदी कर सकते लिखा है, वो आम मुसल्मान के लिए भी है. आप जो कि God has given you spoilers of one, daughters of your uncle and the father's side and daughters of the aunt's side. सुरा अल्ला जाब की 49 से 50 वाली आयत का अंदीर है. दो को आप क्या कर रहें बताता है. एक particular verse जो है ना, middle of that verse, it says that and a believing woman if she gives herself to the prophet and the prophet desires to ask her in marriage, a privilege for you only. मतलब मुहमद सुल्ला जालम कौन सी भी आउरत से कर सकते है. वो पहला verse is common for everyone. ये सिर्फ प्रॉफेट के लिए है. बाकी नहीं, समझा आप न? मैं नहीं समझी. I can only say it in English. क्योंकि English translation है. समझा आप? English समझना आपको? थोड़ा थोड़ा. थोड़ा थोड़ा. इसके अंदर ये लिखावा है. कि and the daughters of your uncle on the mother's side who migrated with you and a believing woman if she gives herself to the Prophet and the Prophet desires to ask her in marriage a privilege for you only, not for the rest of the believers. मतलब एक आवरत अगर कहती है कोई करना चाते है या मुम्मत स्वल्लाव स्वल्लम बोलते हैं मैं आवरत से करना चाता हूँ तो आवरत को करना चाहिए. मैं अगर कोई लड़की से बूझा तो उसको बुझा शादी करना ज़रूरी नहीं है. समझे रहा? प्रॉफिट एक अलग दर्जे पे है. तो मतलब वो जिसको चाते हैं वो ऐसे कर सकते हैं उमत नहीं कर सकते हैं. उसका मतलब ने जो पहले आयत में भी लिखा हुआ है क्या वो अपने फूपू के लड़की से कर सकते हैं वो आम मुसल्मान के लिए भी जाइज है. सिर्फ ये लास पार्ट खुसूस और मुहमत नहीं के समझे आप? वो पहले पार्ट को आप मर्च कर रहे हैं दुसरे पार्ट से. आप समझे रहे हैं ने? मतलब एक ही आयात में हैं तो मैं समझ नहीं पाई है. आप के भुष से हिस्से हैं, पहला हिस्सा में लिखा हुआ है, क्या आप अपने अंकल के बीटी से कर सकते, आंटी के बीटी से कर सकते, ये लिखा हुआ है सुरे निसा में भी, वो जवाब मेरा सही है, जवाब बदला ने. लिकिन आपकी इस अवलत के लिए वापिस से मैंने आपको खुश करने के लिए खुल के बढ़ आओ समझे आप मेरा और एक कोशन है एक कोशन बहुत से लोग खड़े सब मुसंभानी चाहिए जोटा सा कोशन है चोटा रहता है जवाब नम्मा रहता है भी जी जड़ा में बाकी लोग से एक एक राउंड तो पुरा गरूफ अच्छा पूछे मतलब हिंदू लोग जब मर जाते हैं उनको जलाते हैं और मौमीन को तो कबर में अजाब होता है तो जब मौमीन को गार देते हैं तो उनकी आत्मा उनकी अंदर जाती है उनका अजाब स्टार्ट हो जाता है तो हिंदू की तो बाडी नहीं होती तो उनको अजाब कैसे होता है बाई साब कबर के अजाब के लिए होने के लिए कबर में जाना ज़रूरी नहीं है अगर कोई डूप के मर जाता है तो उसका अजाब नहीं होएंगा नहीं उसकी बॉड़ी को दफनाएंगे या जलाएंगे हिंदू को छोड़ो अगर एक मुसल्मान एक घर में आग में जल जाता है तो उसका अजाब नहींगा नहीं वही कैसे होगा पुछ रही हो वह भणने के बाद मालू पड़ेगा अभी अलाट अल्ला को जैसा देने के अजाब देंगे आप समगा अजाब है अभी कैसे होएगा वह अल्ला जाने मैं थोड़ी अल्ला हूँ और क्यों इतनी फिकर करने का है हम जब सही रास्ते परेंगे तो अधा भी नहींगा ना आपको ज्यादा फिकर है कैसा अधा भी नहींगा आपको ये फिकर होना जागा मैं गुना नहीं करूँ गुना नहीं करेंगे तो अधा भी नहींगा ना इंशाला लेकिन सबीसे होता त झाल्ला थे स्टिक्फार्करो, आल्ला थे स्टिक्फार्करो क्या अल्ला अमारी गुनायको मावख़े, इंशालला मावख़े, इंशालला